Hello my dear students, welcome back Anjeev Singh Academy. स्वागत है आप सभी का क्लास टेंथ Information Technology के इस वीडियो में। आज हम बात करेंगे create एंड यूज टेम्पलेट्स के बारे में। तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि टेम्पलेट्स होता क्या है और टेम्पलेट्स हम create कैसे कर सकते हैं और टेम्पलेट्स हम सेव कैसे कर सकते हैं। तो चलिए इन सब के बारे में जानते हैं। इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहाँ पे मैं सबसे पहले आपको एनसीईआरटी बुक के बारे में दिखाता हूँ। ये हमारा एनसीईआरटी का बुक है। आपने अगर अभी एनसीईआरटी का बुक डाउनलोड नहीं किया तो आप भी इसे डाउनलोड कर ले, काफ़ी यूजफुल है क्योंकि questions paper maximum time NCERT book से ही पूछे जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं template होता क्या है। इन बिटवीन मैं openoffice O R G को स्टार्ट कर लेता हूँ सो that कि हमारा टाइम बच जाएगा। और, और चलिए सब समझते हैं template के बारे में कि template क्या है। एक्चुअली template हमारे लिए डॉक्यूमेंट्स है जिस डॉक्यूमेंट्स के अंदर आप प्री डिज़ाइन करते हैं, कुछ फॉर्मेटिंग करके रखते हैं और आप उसी टेम्पलेट्स को यूज़ करके नए डॉक्यूमेंट्स को तैयार करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर देखा जाए तो template जैसे बिजनेस रिपोर्ट्स होता है जहाँ पे कंपनी का लोगो होता है फर्स्ट पेज पे, तो इस तरीके से आप टेम्पलेट्स create कर सकते हैं। ठीक है, जो भी न्यू डॉक्यूमेंट्स हैं, new documents created from this template will always have the company logo. Okay, templates के अंदर में कुछ भी हो सकता है, वो आपका एक रेगुलर डॉक्यूमेंट्स के तौर पे भी हो सकता है, रेगुलर डॉक्यूमेंट्स हो सकता है, जैसे उसके अंदर में टेक्स्ट हो सकते हैं, ग्राफिक्स हो सकते हैं, स्टाइल्स हो सकते हैं, यूजर डिफाइंड सेटअप्स हो सकते हैं, लैंग्वेज हो सकते हैं, प्रिंटर की सेटिंग्स हो सकती है, टूल बार और मेनू कस्टमाइजेशंस भी हो सकती है। एक्चुअली देखा जाए, जैसे कि अभी मैंने openoffice को स्टार्ट किया है तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपके पास अनटाइटल वन एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट स्टार्ट हो गया है। तो आखिर ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट स्टार्ट कैसे हुआ है, तो इसके पीछे भी जो यो, आ, काम कर रहा है वो हमारा template कर रहा है और वो हमारा क्या है, default template है। ठीक है, किसी भी, चाहे वो टेक्स्ट की बात हो, स्प्रेडशीट्स की बात हो, ड्राइंग की बात हो, प्रेजेंटेशंस की बात हो, एवरीवेयर जब कभी भी आप कोई नया फाइल create करते हैं तो नया फाइल हमेशा एक न्यू डॉक्यूमेंट्स template के ऊपर बेस्ड होता है, जिसको कि हम default template कहते हैं। ठीक है, हम इस default template, OpenOffice uses the blank template for the type of the document जो उसके अंदर में प्री इंस्टॉल्ड होते हैं। अब आती है बात कि आप template कैसे create कर सकते हो। You can create your own template, एक from document and using wizard, मतलब दो तरीका है जिसकी मदद से हम template create कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट की मदद से और विजार्ड की मदद से। अगर आपको डॉक्यूमेंट की मदद से template create करना है तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको न्यू और एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट्स के अंदर जाके जिसको भी आप template, जिस तरह template बनाना चाहते हैं उसमें आप कुछ कंटेंट और स्टाइल्स को ऐड कीजिए। उसके बाद आप मेन मेनू में जाइए, वहाँ पे फाइल template में जाके सेव कर दीजिए, वो आपका template बन जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं पहला template बनाना चाहता हूँ तो ज़रा मैं इसको जूम कर देता हूँ और यहाँ पे सेंटर में आ जाता हूँ और सेंटर में आके लिख देता हूँ template. मैं यहाँ पे एक template create करना चाहता हूँ। मैं इसके फॉन्ट साइज़ को इंक्रीज़ कर देता हूँ, स्टाइलिक अंडरलाइन कलर भी चेंज करना चाहता हूँ मैं इसके, तो कलर को भी चेंज कर लेता हूँ। ठीक है, तो इन सारे काम्स को मैं यहाँ पे कर देता हूँ। मैंने कलर भी चेंज कर दिया, फॉन्ट साइज़ को मैं थोड़ा और इंक्रीज कर देता हूँ सो दैट्स की चलिए ये हमारा एक template बना। अब यहाँ पे मैं एक लोगो भी लगाना चाहता हूँ तो मैं इंसर्ट्स पे आता हूँ। इंसर्ट्स पे आने के बाद मैं यहाँ से एक इमेज पिक्चर्स पे आता हूँ। पिक्चर्स से मैं यहाँ पे फ्रॉम फाइल करता हूँ। फ्रॉम फाइल के अंदर जाने के बाद मैं अपने फोल्डर्स के अंदर जाऊँगा जहाँ पे मेरे लोगोज रखे हुए हैं। तो मैं यूट्यूब अकाउंट में अपने यूट्यूब फोल्डर के अंदर आता हूँ। यहाँ पे मेरे पास Anjeev Singh Academy, इसके अंदर मैं Anjeev Singh Academy और यहाँ पे मेरे पास कई सारे लोगो हैं जो मोस्ट जनरली मैं यूज़ करता हूँ। तो मैंने एक लोगो को भी यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। इसको मैं लोकेट कर देता हूँ यहाँ पे, इसके साइज़ को मैं रीसेट कर देता हूँ, इसके रैपिंग फीचर्स को ऑन कर देता हूँ कि भाई सो दैट कि हमारा वो template भी वहाँ दिखाई दे। और ये हमें शिफ्ट के साथ मैं इसको रिसाइज कर लेता हूँ और ये प्रॉपरली अरेंज कर देता हूँ। ठीक है, तो ये हमारा एक template हो गया। बीच में मान लीजिए मुझे एक लाइन ड्रॉ करना है तो मैं इंसर्ट पे आता हूँ, यहाँ से ड्राइंग टूल बार्स को देखता हूँ, ऑन कर लेता हूँ, व्यू में जाता हूँ, टूल बार, टूल बार से मैंने ड्राइंग टूल बार को ऑन कर लिया। यहाँ पे लाइन को एक ड्रॉ कर लेता हूँ सो दैट कि यहाँ पे एक लाइन भी ड्रॉ हो जाएगा। इस लाइन के थिकनेस को मैं इंक्रीज करना चाहता हूँ तो मैं इसके थिकनेस को इंक्रीज कर देता हूँ। मैं इसके कलर को चेंज करना चाहता हूँ, इसके कलर को भी चेंज कर देता हूँ। उसके बाद मैं कर्सर्स को नीचे ले आता हूँ, लेफ्ट हैंड साइड में ले आता हूँ और ये हमारा कर्सर्स आ गया, ये हमारा template बन गया। अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ Anjeev Singh academy, Anjeev Singh academy. ठीक है, तो Anjeev Singh Academy ये मेरा template यहाँ से मैं हटा देता हूँ। Anjeev Singh Academy का एक लोगो बन गया यहाँ पे और यहाँ पे मैं यूट्यूब एड्रेस अपना यूट्यूब डाल देता हूँ, लिंक डाल देता हूँ YouTube dot com slash Anjeev Singh. तो मेरा यूट्यूब चैनल हो गया। अगर मैं यहाँ पे Websites का भी नाम लिखना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ W W Anjeev Singh academy dot com. तो मैंने इसको भी लिख दिया। तो ये हमारा एक, हमारे एक और Websites हैं, मैं उसका भी नाम यहाँ पे डाल देता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से हमने क्या किया। अब इसके फॉन्ट साइज़ को मैं थोड़ा सा छोटा कर लूँगा सो दैट कंट्रोल जेड, मैं यहाँ से इसे सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मैं फॉन्ट साइज़ को यहाँ पे नॉर्मल फॉन्ट साइज़ 16 पे कर लेता हूँ कि ये एक लाइन में जाके एडजस्ट हो जाए। 12 पे देखता हूँ, 12 पे भी नहीं हो रहा है तो मैं इसे 10 कर देता हूँ या नाइन, नाइन पे भी हमारा ये 9 ही सफिशियंट है, 9 पे ये एडजस्ट हो गया।
लोगों को मैं थोड़ा सा उठा के और इधर कर लेता हूँ। मान लीजिए मैं एक और लोगो लगाना चाहता हूँ तो मैं एक और लोगो भी यहाँ पे लगा सकता हूँ। मेरे पास एक और लोगो है, मैं फाइल में जाके यहाँ से इंसर्ट में आता हूँ, इंसर्ट से पिक्चर्स में, पिक्चर से फ्रॉम फाइल, फ्रॉम फाइल में उसी लोकेशन पे जाके मैं इस वाले लोगो को भी इंसर्ट करना चाहता हूँ, मैं इसे भी इंसर्ट कर लेता हूँ। लोगो इंसर्ट करने के बाद मैं इसको सबसे पहले रीसाइज कर देता हूँ। पहले तो मैं इसका लेआउट चेंज कर, रैप चेंज कर दिया, रैप स्टाइल। इससे क्या हो गया कि ये कहीं भी एडजस्ट हो सकता है टेक्स्ट के साथ, इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और मैंने इसको एडजस्ट करके अब मैं इसे ऊपर ले आके एडजस्ट कर देता हूँ। तो ये हमारा एक template मैंने तैयार कर दिया, ये Anjeev Singh Academy का लेटर हेड हो गया। और मान लीजिए मैं कोई भी क्वेश्चन आयर create करना चाहूँगा तो मैं इसी पे create करना चाहूँगा, इसके लिए मैंने इसको डिज़ाइन कर लिया। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे जाना है फाइल मेनू पे। कहाँ पे जाना है मुझे, फाइल मेनू में जाना है। फाइल मेनू के अंदर में आप देखिए template ऑप्शन है आपके सामने, टेम्पलेट्स के अंदर में सेव का ऑप्शन है। जब आप template सेव करते हैं तो आपके पास template डायलॉग बॉक्स स्टार्ट हो जाता है। इस template डायलॉग बॉक्स के अंदर मैं आपको न्यू template पे यहाँ पे मैं नाम देता हूँ ए एस अकेडमी। मैं ए एस अकेडमी के नाम से ये लोगो मतलब डिसाइड कर लिया ये template मेरा, और मैं यहाँ पे इसे यहाँ पे आके ओके कर देता हूँ, ठीक है। और कहाँ सेव करना है, कैटेगरीज में सेलेक्ट कर लेता हूँ माई template, और यहाँ पे मैं ओके करके क्लिक कर देता हूँ और अब हमारा template सेव हो गया, ठीक है। तो ये हमारा template create हो गया, पहला स्टेप तो हमने create कर लिया। अब आता है कि टेम्पलेट्स डायलॉग बॉक्स में आके आपने इसको सेव कर दिया। अब अगर आप यहाँ पे आ, कुछ प्रिंटर सेटिंग्स अगर आपने कर रखा होगा तो वो सारी सेटिंग्स भी ऑटोमेटिकली टेम्पलेट्स के साथ सेव हो जाएगी। अगर आप template किसी विजार्ड के थ्रू बनाना चाहते हैं तो आपको उसके लिए क्या करना होगा, फाइल पे जाइए, वहाँ से आप विजार्ड सेलेक्ट कीजिए। विजार्ड से आपको कोई भी ऑप्शंस आप लेना है, उसको इंस्ट्रक्शन को फॉलो करना है और फिर जाके वहाँ पे last section wizard specify the name and location for saving the template, the default location is user template. तो मतलब हम विजार्ड के थ्रू भी template create कर सकते हैं। तो आइए मैं इसको एक नया फाइल यहाँ पे मैंने इसको सेव कर रखा है template के नाम से। अब मैं इसमें जाता हूँ, मैं इस फाइल को भी सेव कर लेता हूँ अपने Anjeev Singh के नाम से। मैं अलग नाम से इसको सेव करूँगा सो that कि आप कंफ्यूज मत होइएगा। अब ये डॉक्यूमेंट्स भी मैंने सेव कर लिया ओडीटी के नाम से। अब मैं फाइल में आ रहा हूँ, विजार्ड में जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं अभी हम फाइल के विजार्ड ऑप्शंस में, विजार्ड से मैं यहाँ पे fax, agenda, presentation, web page कोई भी ऑप्शंस ले सकता हूँ। मैंने एक लेटर ही ले लिया कि मैं लेटर्स बनाना चाहता हूँ, लेटर विजार्ड के अंदर आ गए। अब यहाँ पे हमें कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे, एक बार देख लेता हूँ। अभी नॉट रिस्पॉन्डिंग हो रहा है, आ जाएगा, जस्ट वेट। यस, आ गया हमारा ये लेटर विजार्ड हमारे पास आ गया। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे पेज डिजाइन बिजनेस लेटर है। मैं कुछ खास चेंज नहीं करूँगा यहाँ पे, लोगो यूएसए सारी चीज़ को एज यूजुअल रहने देता हूँ। डेटा रिटर्न्स, फुटर, नेक्स्ट और यहाँ से फिनिश कर देता हूँ। तो ये देखिए ये हमारा template तैयार हो गया, एक तरीके का ये template आ गया हमारा बना हुआ template. अब मैं इसे सेव कर सकता हूँ। यहाँ पे देख लीजिए टू होम में कंसर्न बना बनाया डॉक्यूमेंट्स है। यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो प्लेस होल्डर के अंदर में आपको टाइप करने का मौका मिल जाएगा। अब यहाँ पे अपना टेक्स्ट लिख सकते हैं, हेलो how are you, how are you, ठीक है। तो मैंने इसको हेलो how are you लिख के मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ। तो देखो ये टेक्स्ट हमारा चेंज हो गया। अब मैं इसे सेव कर सकता हूँ अपने नाम से, जो भी template मैंने बनाया। यहाँ पे ये लोगो डिज़ाइन स्टाइल जो भी आप इसे चेंज कर सकते हैं। फाइल में जाइए, फाइल में जाके आप इसे template के तौर पे अगर सेव करना चाहते हैं तो सेव पे जाके यहाँ से आप डेमो template के नाम पे मैं इसे सेव कर लेता हूँ, डेमो template. तो देखिए डेमो template हो गया और मैं इसको क्लिक कर देता हूँ। ओके, तो मेरा डेमो template भी यहाँ पे तैयार हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि template आप विजार्ड के थ्रू भी बना सकते हैं और template आप खुद के थ्रू भी बना सकते हैं। अब बात आती है कि आप default template कैसे सेट करोगे, how you are going to set a default template. जैसा कि आप देख सकते हो कि अगर मैं openoffice में जाता हूं और यहाँ पे मैं फाइल में आता हूँ, न्यू करता हूँ, स्प्रेडशीट लेता हूँ तो एक ब्लैंक स्प्रेडशीट हमारे पास आ जाता है। यहाँ पे दिख रहा है आपको। मैं फाइल में आता हूँ, न्यू करता हूँ, टेक्स्ट document लेता हूँ तो देखो अनटाइटल्ड document हमारे सामने ओपन हो जाता है। बट मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि एवरी टाइम जब भी मैं न्यू करूँ तो ये Anjeev Singh Academy वाला लोगो हमें template दिखाई देना चाहिए। इसके लिए आपको क्या करना होगा, टेम्पलेट्स की डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स को चेंज करना होगा और उसे हम setting a custom templates as a default करना चाहेंगे। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको बहुत सिंपल सा काम है। इसके लिए आप जाइए अपने फाइल से, यहाँ पे आप आ जाइए फाइल मेनू पे। सबसे पहले फाइल पे आइए, फाइल के अंदर में आपको मिलेगा template ऑप्शंस। Template के अंदर में ऑप्शंस मिलता है ऑर्गेनाइज। आपको जाना है ऑर्गेनाइज पे, यहाँ पे template मैनेजमेंट डायलॉग बॉक्स आपके सामने आ जाएगा। तो ये हमारा template मैनेजमेंट डायलॉग बॉक्स आ गया। अब एक Anjeev Singh एट अनटाइटल्ड 2 हमें दो फाइल यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मैं माई template पे क्लिक करता हूँ। माई template पे यहाँ पे एएस अकेडमी हमें दिखाई दे रहा है। हमने एएस अकेडमी को सेलेक्ट किया। यहाँ पे कमांड्स पे आते हैं। कमांड्स पे आने के बाद मैं यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ सेट एज default template. फिर से देख लीजिए template मैनेजमेंट के अंदर में मैंने माई template पर डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद मैंने उस template को सेलेक्ट किया जिसको कि मैं डिफ़ॉल्ट सेट करना चाहता हूँ। फिर इस कमांड बटन के एरो की पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ पे मुझे एक ऑप्शन मिलता है सेट एज default template. मैं सेट एज default template करने के बाद इसे यहाँ से सिंपली क्लोज कर दूंगा। इसे क्लोज कर दिया। क्लोज करने के बाद अब आप जब फाइल में जाके न्यू document करते हैं, न्यू टेक्स्ट document करते हैं, तो अब आपके सामने देखिए ये फाइल का नाम तो अनटाइटल्ड 3 दिखाई दे रहा होगा आपको यहाँ पे, बट आप देख सकते हैं कि आपके सामने लोगो फाइल कौन सा स्टार्ट हुआ है। फिर से मैं फाइल पे जाके न्यू करता हूँ, फिर से देख लीजिए अनटाइटल्ड 4, लेकिन आपके सामने फाइल कौन सा आ रहा है, तो Anjeev Singh Academy वाला ही फाइल आ रहा है। अगर आप राइटर को बंद कर देंगे तब भी यही काम होगा। तो मैंने राइटर को बंद कर दिया है। मैं फिर से आता हूँ, इस राइटर को यहाँ भी बंद कर देता हूँ, इसे डिस्कार्ड कर लेता हूँ। मुझे सेव करने की रिक्वायरमेंट नहीं थी, मैंने नहीं सेव किया। मैं फिर से openoffice को स्टार्ट कर रहा हूँ। यहाँ से अब आप देख सकते हैं टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स लेता हूँ और अब आप ध्यान से देखिएगा आपके सामने फिर से वही Anjeev Singh Academy वाला फाइल खुल जाएगा, क्योंकि मैंने इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग कर दी है। अब हमारा जो एएस अकेडमी वाली फाइल है वही हमारा कस्टम default टेम्पलेट्स हो गया है।
अब अगर मान लीजिए कि आप वापस रीसेट करना चाहते हैं दोबारा नए फाइल पे, to re enable open office default templates अगर आपको फिर से करना है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको फिर से जाना है, मतलब जो डिफ़ॉल्ट template की सेटिंग्स के लिए आपको क्या करना है, आपको जाना है फाइल पे, फाइल्स के अंदर में जाना है template, template में जाना है ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज के अंदर में आपको इस टाइम क्या करना है, template मैनेजमेंट डायलॉग बॉक्स के अंदर में कमांड्स पे जाना है, कमांड्स पे जाके reset default templates text document करना है। अब आप इसे क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद अब आप एक बार फाइल में आके न्यू कीजिएगा तो this time you will see अब आपके सामने एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल आ जाएगा जो OpenOffice का अपना डिफॉल्ट template है। ठीक है, file new template and documents, you will see the templates window here and if you don't see it, मतलब अगर किसी टेम्पलेट्स को आप यूज करना चाहते हैं, किसी पर्टिकुलर template को, तो आप फाइल के न्यू के अंदर template एंड डॉक्यूमेंट्स में जा सकते हैं, जहां पे आपको टेम्पलेट्स दिखाई देंगे। अगर कुछ टेम्पलेट्स नहीं दिखाई दे रहे हैं तो template आइकन्स जो लेफ्ट हैंड साइड में है, आप इस पर क्लिक करके वहां से टेम्पलेट्स को ढूंढ सकते हैं, देख सकते हैं और किसी भी टेम्पलेट्स को यूज कर सकते हैं। ठीक है, अगर टेम्पलेट्स में कुछ चेंज करना है, to change the different templates, फिर से जाके आप नया टेम्पलेट्स भी वहां से changing to a different templates, file new template and documents हो जाइए और जो भी template आपको चाहिए आप उस टेम्पलेट्स को सेलेक्ट करके ओपन कर सकते हैं। ठीक है, तो जो भी इंफॉर्मेशन होगा टेम्पलेट्स के रिगार्डिंग वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा, उसके डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, सो that कि आपको आइडेंटिफिकेशंस मिल जाएगा कि ये template किसने बनाया है। सेव एज से जाके आप उस डॉक्यूमेंट्स को सेव कर सकते हैं। किसी भी तरह का अगर आपने कोई चेंज किया होगा तो वो वहाँ पे सेव हो जाएगा। आइए मैं आपको करके दिखाता हूँ। फाइल में जाता हूँ, न्यू में आता हूँ और यहाँ पे मैंने क्या लिया, template एंड डॉक्यूमेंट्स। ठीक है, template एंड डॉक्यूमेंट्स पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे माई template में चेक करता हूँ, मेरे सामने कई सारे टेम्पलेट्स आ गए हैं। आप देख सकते हैं आपको एस अकेडमी, मैंने इसको सेलेक्ट किया, एस अकेडमी Anjeev Singh आज ही अभी बनाया गया है अभी के द्वारा, हमारे द्वारा। यहाँ पे डेमो टेम्पलेट्स भी आप देख सकते हो, माई लेटर टेम्पलेट्स भी देख सकते हो। यहाँ पे ये मैंने कब बनाया था, ये चार एक दो हज़ार, ये दस बारह सात मॉडिफाइड ऑन, ये पुराना template किसी यूज़ किया था मैंने। रिज्यूम template देख लो, ये भी मैंने आज ही बनाया होगा, ग्यारह नौ पच्चीस में, ग्यारह नौ को बनाया गया था। तो मान लीजिए मैं इसको ओपन करना चाहता हूँ तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और फिर मैं इसकी मदद से मैं कोई भी चेंजेस लाना चाहूँ तो यहाँ से मैं चेंज कर सकता हूँ इस टेम्पलेट्स के अंदर। ठीक है, तो ये रहा टेम्पलेट्स कैसे बनाते हैं, टेम्पलेट्स को कैसे यूज़ करते हैं, इसके बारे में मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय बाय, टेक केयर।